नमस्कार दोस्तों स्वागत है। आप सभी का हमारे इस चैनल गरुर धर्मार्थ पर दोस्तों यदि आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों जै मातादी आपका हारदिक स्वागत है। माता रानी की कृपा सदैव आपके और आपके परिवार पर बनी रहे। glossy comment box में लिखे जै मातादी हमारे प्रिय दोस्तों रक्षा बंधन की हारदिक शुभकामनायों। दोस्तों, रक्षा बंधन का त्योहार हर वर्ष श्रावन महीने की पूर्णिमा तिथी को मनाया जाता है। दोस्तों, इस बार लोगों का मानना है कि रक्षा बंधन तीस अगस्त को मनाना चाहिए। आपके लिए जानना अतियावश्यक है। दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखे और आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाएगा। तो आईए शुरू करते हैं। दोस्तों, रक्षा बंधन का त्योहार। भाई बहन के अटूट प्यार का प्रतीक है। इस दिन बहन अपने भाई की कलाई में रक्षा सूत्र यानि की राखी बांधती है। और उसकी लंबी उम्र की और स्वास्थ की कामना करती है। और भाई भी सदा अपनी बहन रक्षा करने का वचन देते हैं। दोस्तों आपको बता दे कि शास्त्रों में भद्रा काल में राखी का त्योहार मनाना अशुभ बताया गया है। इसलिए भूल कर भी भद्रा काल में आप अपने भाई को राखी कभी न बांधे। इसके पीछे एक पौरानिक कथा भी है। ऐसा कहा जाता है कि लंका पती रावण ने अपनी बहन से भद्रा काल में ही राखी बंधवाई थी और एक वर्ष के अंदर ही उनका विनाश हो था। इसके अलावा भद्रा जो कि शनी देव की बहन है और उन्हें ब्रह्मा जी ने श्राप दिया है कि जो भी भद्रा के समय शुब या फिर मांगलिक कार्य करेगा उसका परिणाम सदर ही अशुब होगा। इसीलिए आप गलती से भी भद्रा के समय रक्षा बंधन का त्योहार ना मनाए दोस्तों। रक्षा बंधन के दिन बहने अपने भाई की कलाईयों पर राखी बांधती है और उनकी लंबी उम्र की काम ना करते हैं। इसीलिए इस दिन भाई बहन दोनों को सनान आदी करके और हो सके तो नए वस्त्र पहने लेकिन याद रहे शुब हवसर पर काले कपड़े ना पहने वस्त्र पहनने के पश्चात मिलकर भगवान की पूजा करनी चाहिए। अब आप अपने भगवान की दाएं हाथ की कलाई में राखी बांधे और इसके पश्चात भाई का मुह मीठा कराकर भाई के लिए मंगल कामना करें। दोस्तों राखी बांधने के पश्चात भाई भी अपनी बहनों को रक्षा का वचन दे और बहनों को उपहार वगएरह अवश्य भेंट करें। दोस्तों चलिए अब जानते हैं साल 2023 में रक्षा बंधन का त्योहार कब मनाया जाएगा। दोस्तों पूर्णिमा तिथी की शुरुआत तीस अगस्त दो तेईस की सुभह दस बज कर अठावन मिनिट पर हो रही है। और पूर्णिमा तिथी की समापती 31 अगस्त दो हजार तेईस की सुभह सात बज कर च्यालीस मिनिट पर होगी। हालांकि पूर्णिमा तिथी उदय तिथी में 31 अगस्त को पड़ेगी। लेकिन 30 अगस्त को पूरे दिन पूर्णिमा तिथी रहेगी। इसलिए 30 अगस्त 2023 के दिन बुधवार को रक्षा बंधन का त्योहार मनाना बेहद ही शुभ रहेगा क्योंकि ये दिन गणेश को समर्पित है। भगवान गणेश को रक्षा बंधन और भाई दूज दोनों परवों में इन्हें पूजा जाता है। दोस्तों आपको बता दें कि इस बार पूरा दिन जो कि 30 अगस्त को भद्रा का साया रहेगा, भद्रा समाप्त होने का समय 30 अगस्त 2023 की रात 9 बज कर एक मिनट पर रहेगा। दोस्तों इसी लिए इस बार पूरा दिन भद्रा होने के कारण राखी बांधने का शुब मुहूर्त रात में प्रदोश काल में ही रहेगा। इसी लिए भाई को इस समय कभी राखी नबांधे, पूरा घर परिवार कंगाल हो सकता है, लंका पती रावन को इसी समय राखी बांधी गई थी, इसी लिए पूरे कुल का विनाश हो गया। इसलिए रात के समय ही रक्षा बंधन का त्योहार मनाना बहुत ही शुभ और मंगलकारी रहेगा। ये थोड़ा कठिन जरूर है। लेकिन ये समय आपके भाई और आपके परिवार के लिए शुभ रहने वाला है। दोस्तों कई लोगों के यहां ये परंपरा होती है कि वे लोग सूर्यास्त होने के पश्चात रक्षा बंधन का त्योहार आदी नहीं मनाते। इसके लिए आप 31 अगस्त की सुभ को रक्षा बंधन का त्योहार मना सकते हैं। क्योंकि रक्षा बंधन दो दिन पढ़ रही है तो इसके लिए आप 31 अगस्त की सुबह पूर्णिमा तिथी समाप्त होने से पहले ही, यानि कि 31 अगस्त 2023 की सुबह 7 बज कर 46 मिनिट से पहले भी राखी बांद सकते हैं, दोस्तों बस ध्यान रखे कि 31 अगस्त को सूर्य उदय होने के पश्चात ही रक्षा बंधन का त्योहा मनाए, 31 अगस्त को सुर्य उदय सुबह 5 बज कर 48 मिनिट पर हो जाएगा, इसलिए आप 31 अगस्त को सुबह 5 बज कर 48 मिनिट से लेकर सुबह 7 बज कर 46 मिनिट तक अपने भाई को राखी बांद सकते हैं, मुहूर्थ पर राखी बांदने से भाई को कई लाख गुना शुप दोस्तों रक्षा बंधन पर भाई को काली राखी नहीं बांधना चाहिए, शुभ नहीं माना जाता। कोई चपल आदी भी नहीं देना चाहिए, उपहार में दक्षिना सुन्दर वस्त्र गहने आदी अवश्य भेंट करें।